जीएसटी परिषद की एक आधिकारिक बैठक के दौरान SUV के अंतर्गत आने वाली कारों को लेकर एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है। देश भर में मौजूदा जीएसटी दरें 20 से 22 प्रतिशत के बीच हैं और एक मोटर व्हीकल को SUV की कैटेगरी में लाने के लिए विभिन्न राज्यों के अलग अलग मानदंड हैं, लेकिन परिषद ने अब एक निश्चित मानदंड तय किया है जिसके आधार पर एक वाहन को SUV की कैटेगरी में रखा जा सकता है और उस पर 20-22 परसेंट जीएसटी लगाया जा सकता है। नए मानदंडों के तहत 1500 सीसी की इंजन क्षमता से अधिक, लंबाई में 4000 मिलीमीटर और ग्राउंड क्लियरेंस में 170 मिलीमीटर से ज्यादा के वाहन को SUV की कैटेगरी में रखा जाएगा। एक्साइज शुल्क, VAT, road tax, motor vehicle tax और 20-22 परसेंट जीएसटी को ध्यान में रखते हुए एक SUV पर प्रभावी टैक्स लगभग 50 प्रतिशत है। इसका मतलब है कि Tata Nexon, Maruti Brezza, Hyundai Venue, Kia Sonet, Renault Kiger, Nissan Magnite और Mahindra XUV300 जैसी sub four metre SUV SUV नहीं है और अब इन पर कम जीएसटी लगेगा जो पाँच प्रतिशत हो सकता है। Hyundai Venue को पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन विकल्पों में पेश किया जाता है। वेन्यू की अधिकतम लंबाई उनतालीस सौ पचानवे एम एम और ग्राउंड क्लियरेंस 190 से एक सौ पचानवे एम एम है। Kia Sonet भी समान फीचर्स को सपोर्ट करती है और इसमें वन लीटर और 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन विकल्प मिलते हैं। Maruti Suzuki Brezza एक और कॉम्पैक्ट SUV है जो अब और सस्ती हो सकती है। इसमें चौदह सौ बासठ सीसी पेट्रोल इंजन मिलता है और इसकी लंबाई उनतालीस सौ पचानवे एम एम है, लेकिन इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 200 एम एम है। इसके बाद Tata Nexon और Mahindra XUV300 compact SUV हैं। नेक्सॉन में चौदह सौ सत्तानवे सीसी डीजल और ग्यारह सौ बानवे सीसी पेट्रोल इंजन का विकल्प मिलता है। इसकी लंबाई उनतालीस सौ तिरानवे एम एम और ग्राउंड क्लियरेंस 209 एम एम है। दूसरी ओर XUV300 को चौदह सौ सत्तानवे सीसी डीजल और ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी पेट्रोल इंजन के साथ पेश किया जा रहा है। इसकी लंबाई उनतालीस सौ पचानवे एम एम और ग्राउंड क्लियरेंस 180 एम एम है। इनमें से ज्यादातर मॉडल मानदंडों के अंतर्गत आ रहे हैं, लेकिन कई कारों का ग्राउंड क्लियरेंस 170 एम एम की निर्धारित सीमा के करीब या अधिक है। हालांकि अड़तालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक के बाद यह घोषणा की गई है कि कुछ मॉडलों की कीमतों में बदलाव हो सकता है। हालांकि कार निर्माता कंपनियां अभी भी इस मामले को समझने की कोशिश कर रही हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।